शान का समय है बागिन सूखी जाडियों में घार लगाए बैठी है अपने शिकार के इंतजार में एक असहाय हिरन वह घास में चिप जाती है उसकी खाल वहां आसपास की चीजों से छलावरण कर लेती है एक मिनट रुखते हैं और इसकी धारियों को थोड़ा और ध्यान से देखते हैं क्या आपको पता है कि किसी भी बाग की धारियां समान नहीं होती हर कोई अनूठा होता है और ये कुछ-कुछ बाग की उंगलियों के निशान की तरह होते है इसका वैग्यानिक जवाब बहुत ही आसान है क्रमिक विकास इन धारियों का विकास होने में हजारों साल लगे हैं ताकि जानवर को आसपास के परिवेश में घुलने मिलने में आसानी हो और जिन्दा रहने में मदद मिले लेकिन कुछ ही लोग समझ पाते हैं कि यह स्वरूप जीवन के विकास के दोरान उत्पन्न हुए है और मजे की बात है कि ये रहे से सुलजाया गया एक गणितग्य दोरा ना कि किसी जीव विज्ञानी दोरा जिस आदमी ने यह बागों की धारियों वाला रहे से सुलजाया वह थे आलन टूरिंग वे एक ब्रिटिश गणितग्य थे जिनका जन्म 1912 में हुआ और वह द्वितिय विश्वियुद के दोरान नाजी एनिग्मा कोड तोड़ने में काम्याब होने की वजह से मशूर हुए उन्होंने कम्प्यूटर विज्ञान के रिकास में एक बड़ी भूमिका निभाई उन्होंने टूरिंग मशीन बनाई जो मूल रूप से एक आम इस्तिमाल के कम्प्यूटर का एक मॉडल था 1952 टूरिंग पर समलैंगित्ता का मुकदमा चलाया गया उस समय ब्रिटन में समलैंगित्ता अवैद थी पकड़े जाने पर टूरिंग को जेल जाने की संभावना का सामना करना पड़ा भया वह विकल्प थे अपने शरीर में महिलाओं के हॉर्मोन डलवाना रासायनिक बंधिकरण के बराबर इन दो विकल्पों का सामना करने पर उन्होंने महिलाओं के हॉर्मोन लेना उचित समझा दो साल बाद इस जिन्दगी से तंग आकर उन्होंने खुद कुशी कर ली बाद की जाच से पता चला कि उन्होंने खुद कुशी कर ली इन सब व्यक्तिगत नाटकिये घटना क्रम में भी उन्होंने एक दूर दर्शी पेपर प्रकाशित करवाया, जिसका शीरशक था The Chemical Basis of Morphogenesis, जो की गनित की प्रकरती नियमित रूप से किसी पैटर्न को दोहराने पर था, जैसे बाग की धारियों और जेबरा फिश, मेलनिन मतलब हलका रंग, ट्यूरिंग ये पता लगाने में कामयाब रहे थे कि यहां एक नहीं, दो रसायन काम कर रहे थे, इसी लिए यहां रंगों की एक रूपता नहीं थी, बहुत दो रसायन थे, एक उत्प्रेरक जो रंग का उत्पादन करता है, और दूसरा जो उसे रोकता है, ट्यूरिंग ने ये प्रस्तावित किया कि ये दो रसायन एक प्रणाली में बिलकुल वैसे ही फैलते हैं, जैसे गैस के परमानू एक बकसे में, बस एक महत्पुन अंतर के साथ, समान रूप से प्रसारित होने की बजाए, ये रसायन, जिन्हें ट्यूर जेरक और अवरोधक अलग-अलग गती से प्रसारित होते हैं, वे उत्तम किस्म के पैटर्न उत्पन करते हैं, जो हमें जीव जगत में देखने को मिलते हैं। जाएंगे और उन्हें नर्भक्षी खावी सकते हैं, हालांकि ये कुछ नर्भक्षियों को मिश्नरी में बदलने की कोशिश कर सकते हैं, ये कुछ इस तरह काम करेगा, जब दो मिश्नरी एक नर्भक्षी से मिलेंगे, तो नर्भक्षी मिश्नरी में बदल जाएगा, अब पर नर्भक्षियों की बात करें तो वह प्रजनन कर सकते हैं तो जाहिर है उनकी संख्या बढ़ेगी इस योजना के तहट नर्भक्षी उत्प्रेरक हैं और मिशनरी अवरोधक की भूमिका में इस टापू पर हम अंतितह इन दोनों की एक स्थिर मिश्रित स्थिति पर पर नर्भक्षियों के साथ संत्रिप्त हो गया था दूसरे इलाकों में नर्भक्षी अपनी संख्या बढ़ा रहे थे चूंकि वह प्रजनन कर सकते थे प्रक्रिया की ये धर नर्भक्षियों के मिशनरी में बदलने की और संचार कितनी जल्दी नर्भक्षी और मिशनरी अ एक सी नहीं होती और कैसे उनकी उम्र के साथ साथ ये पैटर्न बदलते रहते हैं। ये जीवित पैटर्न, उत्प्रेरक और अवरोधकों के बीच बेरोग टोग प्रक्रिया का परणाम है। और ये पूरे जीव जगत में काम करता है। जिराफ और हिरन के धब्बों से लेकर चूहों के रंग तक। जब ट्यूरिंग ने ये सिध्धान्त प्रकाशित किया तो इसे पेचीदा लेकिन विचारवान माना गया। मज़े की बाद है कि ये 2012 का समय था जब इस सिध्धान्त को प्रेयोगात मक्स थापना मिली। यह किंग्स कॉलेज लंदन में चूहों पर किये गए प्रेयोग के माध्यम से किया गया। शोध करता चूहों में मुह की उपरी तरफ रिजज़ पैटर्न का अध्यान कर रहे थे और वह और एक साथ काम कर रही मौर्फो जीन्स की जोड़ी के पहचान करने में काम्याब रहे जो ये तै कर रहे थे कि रिज़ का गठन कहा किया जाएगा। ये पहली बार था जब जीव विज्ञानी किसी साथ साल पुराने सिध्धान्त का प्रतेक्षन नहितार्थ निरिक्षण करने में सफल रहे।